तो आप सभी को नमस्ते, प्रणाम। मैं आपका अपना ठाकुर Prakhar Singh और रात के दस बज चुके हैं और कहानी का जो सिलसिला है बदस्तूर जारी है। आज की कहानी की बात करूं तो आज की कहानी एक ऐसी कहानी है जिस कहानी में आप एक अजीब चीज़ देखेंगे कि कोई व्यक्ति अपने स्वार्थ में किस कदर अंधा होता है, अंधा होने के बाद कितना शातिर होता है और शातिर होने के बाद उसने बड़े शातिराना अंदाज में पूरा कांड किया, ना कोई सबूत ना कोई सुराग, कोई चीज़ नहीं छोड़ी। लेकिन फिर एक तैस में आके ऐसी गलती भी करता है कि पुलिस वालों के सामने वो खुद पहुंच जाता है। बस पुलिस वालों को एक तस्वीर मैच करानी होती है और जो पूरी क्राइम कुंडली थी वो निकल के सामने आ जाती है। और अगर शायद वो ये चीज़ ना करता तो ये केस सुलझता ही नहीं। और शायद आज इस केस का फैसला भी आया एक जनवरी को, यानी अभी कुछ दिन पहले। तो मुझे लगा इस केस को आपको सुलझाना चाहिए और अगर वो गलतियाँ वो कातिल ना करता तो पूरी कहानी ना सुनने को मिलती और ना ही इस केस में कोई फैसला होता और पुलिस वाले शायद लाठी ही पीटते रह जाते। तो पूरी कहानी क्या है आपके सामने सिलसिलेवार तरीके से हाजिर है। तो इस कहानी की शुरुआत होती है उत्तर प्रदेश के meerut से। बात साल दो हज़ार उन्नीस की है। इसी meerut में एक शख्स रहा करता था जिसका नाम था अबरार। अबरार ठीक ठाक परिवार से बिलोंग करता, ज़्यादा पैसे नहीं थे, ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं था, छोटी मोटी कहीं काम करता, कहीं छोटी मोटी नौकरी करता, उसी से अपना पेट पालता। हाल में ही अबरार की शादी हुई थी। शादी होने के बाद जो बीवी थी अफसाना, जब ससुराल आती है तो आने के बाद फिर अबरार से कहती है कि जिस हिसाब से अब ज़िंदगी अब तक जी रहे थे, यानी तुम कोई काम वाम ज़्यादा करते नहीं थे, तो अब तुम्हारी शादी हो गई है और अब परिवार आगे बढ़ेगा, आद औलाद होगी, तो इससे पहले कि कोई बच्चा हो और हम लोगों के ऊपर जिम्मेदारी आए और उसकी परवरिश को लेके, उसकी पढ़ाई लिखाई को लेके थोड़ी सी चिंता हो, तो क्यों ना कहीं बाहर रह के कुछ पैसे कमा लें और अगर चंद पैसों का जुगाड़ हो जाएगा तो आने वाली पीढ़ी, आने वाली नस्ल थोड़ी अच्छी गुजरेगी। अबरार को भी ये बात ठीक लगी। अबरार ने भी अपने माँ बाप से इस बारे में मशवरा लिया कि ऐसे ऐसे अफसाना कह रही। उन्हें भी लगा कि बढ़िया है अगर बहू ऐसी कह रही और बेटे को मोटिवेट कर रही। तो माँ बाप ने भी कहा कि जाओ और कहीं बढ़िया जगह अपनी नौकरी और अपनी चीज़ों को देख लो और वहीं रहना, आराम से कमाना खाना, अपने बच्चों को पढ़ाना। आमतौर पे हर माँ बाप का यही सपना होता है कि हमने तो अपने बच्चे को वो परवरिश नहीं दिया, उस हिसाब से सुविधाएं नहीं दी, लेकिन वो अपने बच्चों को ज़रूर दे दे। तो अबरार के माँ बाप उसको कहते हैं। अबरार फिर अपनी बीवी अफसाना को लेके इसी meerut में एक थाना लगता है लिसाड़ी गेट थाना, और इसी लिसाड़ी गेट थाना में एक इलाका लगता है रसीद नगर। इसी रसीद नगर में किराए के कमरे पे अबरार और अफसाना दोनों रहने लगते हैं। अब दिन भर जो अबरार था कहीं मेहनत मजदूरी करता, कहीं नौकरी करता, फेरी लगाता, इस हिसाब से अब उसकी ज़िंदगी चलने लगी। इधर अफसाना घर पे अकेली, ना कोई बच्चा ना कोई कुछ और, दिन भर घर का काम करती। जो कुछ पैसे इधर उधर कमाना चाहे तो सिलाई कढ़ाई का भी काम कर लेती। उसी से अब बाकी ज़िंदगी चल रही, तमाम चीज़ें ठीक चलती रही। अब धीरे धीरे मोहल्ले में भी इन लोगों का घुलना मिलना शुरू हुआ, आसपास के लोग भी जानने पहचानने लगे। इस दौरान अबरार के भी कुछ दोस्त बने, अफसाना की भी कई सहेलियां बनी। सारी चीज़ें बिल्कुल ठीक चलती रही। वक्त धीरे धीरे आगे बढ़ता रहा, लेकिन इन्हीं तमाम चीज़ों के बीच एक तारीख आती है, 2 अप्रैल साल 2019। 2 अप्रैल साल 2019 को जिस कमरे में ये लोग रहते थे, मियाँ बीबी अबरार और अफसाना, उस कमरे में रात में अचानक से आग लग जाती है। अब अचानक से आग लगी, आग लगने के बाद अबरार बाहर था, भाग के अंदर आया। धुआं आसपास के लोगों ने देखा, वो भी भाग के अंदर आए। अब जैसे तैसे करके आग पे काबू पाया गया। फायर ब्रिगेड की टीमें आए, उन्होंने आग बुझाई। आसपास के लोगों ने कड़ी मशक्क़त की, पानी डाला। लगभग घंटे भर लगे और घंटे भर बाद ही उस कमरे में जितनी आग लगी थी उसको जब बुझाया गया तो पहला सवाल यही था कि आखिर अफसाना कहाँ है, क्योंकि अबरार तो बाहर था, अफसाना घर के अंदर थी। अब अबरार ने जब ये चीज़ देखी तो वो बेचारा रोने लगा। इधर आग जब बुझ गई तो आसपास के लोग जब अंदर जाते हैं तो अंदर एक लाश मिलती है, एक महिला की। अब जैसे ही लाश मिली और इधर अफसाना का कहीं कुछ पता नहीं, फ़ौरन आसपास के लोग कहने लगे कि अफसाना की तो मौत हो गई जल के। फ़ौरन पुलिस आई, आने के बाद बॉडी अपने कब्ज़े में लिया। लेने के बाद बॉडी पोस्टमार्टम के लिए लेके गए, बॉडी का पोस्टमार्टम हुआ। इधर जो अफसाना के मायके वाले थे और अबरार के ससुराल वाले, ये दोनों पक्ष भी आ गए। आने के बाद अब जिरह बहस शुरू हुई। पहला सवाल सबके मन में कि जब घर के अंदर आग लगी तो अफसाना जल के मर गई और आग इतनी भीषण थी कि आग बुझाई भी नहीं जा सकी, तो इसके लिए तो आग का कुछ प्लान ज़रूरी है। और ये तमाम चीज़ें जब हुई तो अबरार को कोई चोट या फिर कोई इंजरी क्यों नहीं आई, अबरार को कहीं एक लौ तक क्यों नहीं लगी, और एक कमरे के अंदर इस हिसाब से आग लग कैसे सकती है कि पूरा घर जल जाए और एक महिला जल के मर जाए और ना ही कोई बचने की उम्मीद दिखे, ना ही कोई बीच बचाओ, तो ऐसा कैसे? क्योंकि घर के एक कमरे के अंदर क्या होगा, एक बिस्तर होगा, एक चादर होगा, तकिया होगा, छोटी मोटी फर्नीचर की चीज़ें होंगी, लेकिन इनमें आग पकड़ने में घंटों लग जाते हैं और अप्रैल में इतनी गर्मी भी नहीं थी। अब ये तमाम सवाल परिवार वालों से लेके पुलिस वालों को परेशान कर रहे थे।
बहरहाल अब जांच पड़ताल शुरू हुई। इधर जो अफसाना के मायके वाले थे उन्होंने दहेज उत्पीड़न का केस लगा दिया और जो लिसाड़ी गेट थाना है वहाँ पे जाके कहा कि मेरी बेटी को जो अबरार है उसने मार दिया दहेज के लिए। पुलिस वालों ने भी केस दर्ज कर दिया। उसके बाद जांच पड़ताल शुरू हुई। बॉडी जो थी मायके वालों के हवाले कर दी गई। उन्होंने उसको सुपुर्द खाक कर दिया। जांच पड़ताल चल रही। अबरार से पूछताछ हुई, लेकिन जब अबरार से पूछताछ हुई तो उस दौरान कई ऐसे सबूत और अबरार ने कई ऐसी अपनी बातें बताई और अपने लोकेशन को दिखाया कि सर जिस टाइम ये सब हुआ उस टाइम मैं कमरे पे नहीं था, मैं बाहर था। आसपास के लोगों से भी पूछताछ हुई। तो जब ये तमाम चीज़ें हो गई और पुलिस को कोई सबूत कोई सुराग नहीं मिला और कहीं से ये सिद्ध नहीं हुआ कि अबरार ने कुछ किया है, तो पुलिस वालों को भी लगा कि हो सकता है एक एक्सीडेंट हो और एक्सीडेंट ना सही तो इस महिला ने आत्महत्या किया होगा और इस मामले में अबरार की कोई गलती या फिर अबरार कहीं से भी दोषी नहीं है। पुलिस ने अबरार को छोड़ दिया। ये तमाम चीज़ें चल ही रही थी। अबरार के ऊपर बातचीत हो ही रही थी। आसपास के लोग दबी कुचली आवाज़ में तरह तरह की बातें कर रहे थे। इसी दौरान इसी लिसाड़ी गेट थाने में एक और कंप्लेन दर्ज होती है। ये कंप्लेन एक महिला की थी जिसकी नाम थी जीनत, और ये कंप्लेन उसके मायके वालों ने ही दर्ज कराई और उन्होंने कहा कि जीनत को उसके पति यानी जिसका नाम था अशरफ, उसने गायब कर दिया है। अब पुलिस वालों ने लगभग दो दिन बाद जब ये कंप्लेन सुनी तो उन्हें लगा ये क्या है। उन्होंने मायके वालों से पूछा कि पूरी बात क्या है। तो फिर मायके वालों ने बताया जीनत के कि जीनत का जो पति है अशरफ, वो जीनत से अक्सर लड़ता रहता था और दहेज और तमाम चीज़ों को लेके अक्सर डिमांड्स भी करता था और हमने वो डिमांड्स पूरी नहीं की। लिहाजा एक तारीख की बात है, यानी एक अप्रैल से जीनत को हमने फ़ोन किया, फ़ोन लगा नहीं। फिर हमने घर आके पता किया तो घर वालों ने बताया कि जीनत दिखी नहीं। तब आज हम थाने आ रहे हो, आने के बाद कंप्लेन दर्ज करवा रहे हैं। अब दो तीन दिनों के अंदर पुलिस के पास दहेज के दो केस दर्ज, पहला अफसाना का जो फर्जी था और दूसरा जीनत का। पुलिस वालों ने भी जब ये चीज़ देखी उन्हें बड़ा अजीब लगा कि एक महिला जल के मर गई और उसके खिलाफ भी दहेज का केस लगा, इधर एक महिला गायब है वहाँ भी दहेज का केस। तो कायदे से परसेप्शन भी बना कि मायके वाले कोई भी मामला हो फ़ौरन दहेज उत्पीड़न का केस लगा देते हैं। लेकिन अब पहला मामला तो ओपन शट था, लेकिन दूसरे वाले में तो महिला सच में गायब थी। लिहाजा पुलिस वालों ने जांच पड़ताल शुरू की, छानबीन शुरू की। सबसे पहले उस महिला की जो तस्वीर है यानी जीनत की, उसको अलग अलग जगहों पे सर्कुलेट किया कि ये महिला कहीं दिखाई दी नहीं दिखाई दी।
उसके बारे में आसपास के लोगों से पूछताछ की, तफ्तीश शुरू की। इधर जो अशरफ था उसको उठाया, उससे पूछताछ की, लेकिन तमाम पूछताछ में, तमाम तफ्तीश में ना ही जीनत का कुछ पता चला, ना ही कोई ऐसे सबूत, कोई ऐसे क्लू, कोई ऐसी चीज़ मिली जिससे ये पता चल सके कि आखिर जीनत गई कहाँ। जांच पड़ताल पुलिस वाले करते रहे, अपने तरीके से छानबीन करते रहे। वक्त धीरे धीरे गुजरता रहा। <clears throat> लगभग दस दिन गुजर गए और जीनत का कहीं कुछ पता ना चला। इधर जब जीनत का पता नहीं चला तो पुलिस वालों को भी लगा कि अगर कहीं गई होती तो अब तक किसी रेलवे स्टेशन से, किसी बस स्टैंड से कोई तस्वीर ज़रूर आ जाती, कोई ऑटो वाला मिल जाता वो बता देता, कोई पड़ोसी बता देता कि हाँ यहाँ से गई थी, सामान लेके गई थी। और एक चीज़ और पुलिस वालों ने जब घर जाके पता किया तो एक चीज़ और हैरान करने वाली थी। दरअसल आमतौर पे अगर कोई महिला गायब हो, अपने घर से कहीं जाएगी <clears throat> और घर छोड़ के निकलेगी तो कम से कम अपना कुछ सामान या फिर कोई ऐसी चीज़ अपनी ज़रूर लेगी। लेकिन जीनत के लगभग कपड़े, sleeper, purse, bag, mobile phone, ये तमाम चीज़ें तो वहीं पे थी। तो आखिर ऐसे कैसे जीनत गायब हो गई? यानी जीनत अपनी मर्जी से कहीं गायब हुई नहीं, क्योंकि गायब होती तो कुछ पैसे लेके जाती, कुछ गहने लेके जाती, कुछ कपड़े लेके जाती। और अगर अपने मर्जी से नहीं गायब हुई तो इसका मतलब किसी ने उसको गायब किया। तो किसी ने किया तो कौन? तो शक के घेरे में पति। पुलिस वालों ने अपने जांच पड़ताल का दायरा जो था पति के इर्द गिर्द फिर से घुमाया, उससे फिर से पूछताछ की। इधर जो जीनत की बेटी थी सोफिया, जब उससे पूछताछ हुई तो फिर पुलिस वालों को उसने बताया कि हाँ, मेरे पापा और मम्मी लड़ाई तो अक्सर करते थे, लेकिन अब लड़ाई में कत्ल हो जाएगा ये नहीं पता था, या फिर मेरे पापा मेरी मम्मी को कहीं गायब कर देंगे ये भी नहीं पता था। अब ये स्टेटमेंट जब पुलिस वालों ने सुना तो सुनने के बाद उनका दिमाग घूम गया कि बिटिया एक तरफ कह रही है कि कर देंगे, पता भी नहीं था, मना भी नहीं कर रही कि मेरे पापा ऐसा नहीं कर सकते हैं, तो बात फिफ्टी फिफ्टी हो गई कि कर भी सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं। बहरहाल पुलिस वालों ने उस बच्ची से कहा कि बेटा ठीक है, अभी तो हम लोग जा रहे हैं, लेकिन अगर कोई भी छोटी से छोटी बात तुम्हें याद आए तो एक बार ज़रूर मुझे बता देना। इतना कहने के बाद जो पुलिस वाले थे वो चले जाते हैं। जाने के बाद इन दोनों घटनाओं को लगभग बाईस दिन गुजर जाते हैं। बाईस दिन बाद पुलिस वाले जांच पड़ताल कर रहे हैं, जीनत का कहीं कुछ पता नहीं। इसी दौरान एक महिला meerut के महिला थाने में आती है और आने के बाद बेहद तैश में जो महिला पुलिसकर्मी थी उससे अपनी कंप्लेन दर्ज करने को कहती है। अब एकदम तैश में थी, उस महिला पुलिसकर्मी ने उसको बैठाया और कहा कि बताइए आपके साथ क्या हुआ।
अब ये महिला पुलिसकर्मी कहती है, आ, महिला पुलिसकर्मी जब पूछती है कि क्या हुआ, तो जो सामने महिला आई थी उसने कहा कि मेरे साथ यौन शोषण हुआ है और एक शख्स है, एक आदमी है जिसका नाम है प्रवीण, उसने मेरे साथ संबंध बनाया, संबंध बनाने के बाद मुझे खूब यूज़ किया और आज जब मैं प्रेग्नेंट हो गई हूँ तो उसने मुझे धुतकार दिया, मुझे एक तरह से लात मार दिया और आज मेरे पास कोई चारा नहीं बचा, मैं कहाँ जाऊँ। अब ये चीज़ जब उस महिला पुलिसकर्मी ने सुनी तो उसे भी लगा कि इस महिला के साथ गलत हुआ। उसने कहा ठीक है, आप अपनी कंप्लेन दर्ज कराइए, आप बताइए कौन है, कहाँ से है और अपना आधार कार्ड दे दीजिए, साथ ही उस शख्स का नाम बताइए, हम उसके खिलाफ फिर जांच पड़ताल करेंगे। उसके बाद इस महिला ने अपना नाम बताया, कहा मेरा नाम निशा है और मैं गोकुलपुरी में उसी के साथ रहती थी, हम दोनों लिव इन में थे। उसके बाद अब मुझे यूज किया, मैं प्रेग्नेंट हो गई, उसके बाद वो मुझे छोड़ रहा है और उसका नाम प्रवीण है। ये चीज़ महिला पुलिसकर्मी दर्ज कर ही रही थी, लेकिन इसी दौरान एक पुलिस वाला था जो उस महिला थाने में था। वो जब निशा कंप्लेन दर्ज करवा रही थी तो कभी वो निशा को देखे, कभी अपने मोबाइल फ़ोन को देखे, फिर कभी निशा को देखे, फिर कभी अपने मोबाइल फ़ोन को देखे। ये तमाम चीज़ें लगभग उसने 15 से 20 मिनट तक की। इन 15 से 20 मिनट में उसको अजीब अजीब चीज़ें हैं। उसे न जाने क्यों ऐसा लगा कि शायद इस महिला को तो उसने कहीं देखा है और इस महिला के बारे में कोई कंप्लेन उसने सुन रखी है। लेकिन वो फिर दिमाग पे जोर डाले कि कोई निशा गोकुलपुरी से कंप्लेन, फिर दिमाग में आए नहीं। अब एक तरफ लग भी रहा कि कोई कंप्लेन आई है, अब ऐसे वो पूछताछ भी नहीं कर सकता। तो इस तमाम उधेड़बुन में उसने चोरी से उस निशा की एक तस्वीर खींची और तस्वीर खींचने के बाद वो बैठ जाता है चेक करने कि कहाँ देखा है। वो अपने थाने जाता है, जाने के बाद अपने जो जूनियर थे उनको बताता है कि इस महिला की तस्वीर को मैंने कहीं देखा है और ऐसा मुझे लग रहा है कि किसी मामले में इसके खिलाफ केस दर्ज है और कहीं तो इसकी तलाश की है। अब लोकल जो पुलिस थी और जो जूनियर्स थे उन्होंने जब तस्वीर देखी तो देखने के बाद इसी में से एक अचानक से चौंक उठता है और चौंकने के बाद कहता है साहब ये तो वही महिला है जिसकी मौत हो गई है। अब पुलिस वालों ने कहा कि कौन? तो इस पे वो लोकल पुलिसकर्मी बताता है कि ये तो अफसाना है जिसके जलने का मुकदमा उसके मायके वालों ने दर्ज करवाया था और उसकी एक तस्वीर थाने में है। फ़ौरन जो लिसाड़ी गेट थाने में वो फाइल थी उसको मंगवाई जाती है। मंगवाने के बाद फ़ौरन जांच पड़ताल की जाती है और जब तस्वीर जो इस फ़ोन में थी निशा की और अफसाना के माँ बाप ने जो तस्वीर कंप्लेन के दौरान दर्ज कराई थी, चूँकि बॉडी तो जल गई थी तो एक असली तस्वीर चाहिए थी, जब उन दोनों चीज़ों को मैच कराया गया तो इत्तेफाक से तस्वीरें मैच हो गई, यानी जो निशा है वही अफसाना है। और अगर निशा अफसाना है तो फिर निशा कैसे?
अब इसका जवाब जानने के लिए पुलिस वालों ने अपना जाल बिछाया और 28 तारीख को 2 अप्रैल साल 2019 को ये पहली घटना हुई थी और 4 अप्रैल साल 2019 को दूसरी कंप्लेन दर्ज हुई थी और 24 अप्रैल साल 2019 को निशा पहुंचती है थाने कंप्लेन दर्ज करवाने और 28 अप्रैल, 4 दिन लग गए वेरिफिकेशन में, 28 अप्रैल साल 2019 को निशा और प्रवीण को गिरफ्तार करती है पुलिस। और गिरफ्तार करने के बाद जब पूछताछ करती है तो ऐसी कहानी निकल के सामने आती है जिसे जानने के बाद पुलिस वाले भी सन्न रह जाते हैं। दरअसल जो अफसाना थी वो मरी ही नहीं थी और यहीं से कहानी पहुंच जाती है 6 महीने पहले। दरअसल दिन भर जब अबरार बाहर रहता तो उसी बाहर रहने के दौरान अफसाना भी बाहर इधर उधर मार्केट घूमने निकलती। ऐसे ही मार्केट घूमने निकलने के दौरान उसकी मुलाकात प्रवीण से होती है। प्रवीण से उसकी मुलाकात हुई, दोनों के बीच दोस्ती हो गई। दोस्ती जब आगे बढ़ी तो दोनों के बीच संबंध हो गया, दोनों एक दूसरे से प्यार करने लगे। लेकिन इस प्यार के दौरान अफसाना ने दो बातें छुपाई थी। पहला कि अफसाना मुस्लिम है और दूसरा अफसाना शादीशुदा है। वो प्रवीण के प्यार में इस कदर पागल थी कि उसने ना ही अपने असली धर्म के बारे में बताया और ना ही उसने अपने शादीशुदा जीवन के बारे में बताया, क्योंकि उसे डर था कि अगर वो जान जाएगा कि मैं मुस्लिम हूँ या फिर मैं शादीशुदा हूँ तो प्रवीण मुझसे शादी नहीं करेगा। लिहाजा वो निशा बता के अपने आप को प्रवीण से मिलती रही, उससे बातचीत करती रही, उसके साथ शादी करना चाहती थी। लेकिन उसे एक बात पता थी कि शादी करूँ कैसे, मैं पहले से शादीशुदा हूँ और अगर मैं छोड़ के गई भी, इससे तलाक भी लिया और कहीं जो मेरा पति है अबरार वो प्रवीण को बता देगा कि मेरी बीवी रह चुकी है या फिर ये पहले से शादीशुदा है, तो ऐसे हाल में फिर ये शादी करेगा नहीं, तो फिर क्या करें। तो फिर इसने एक प्लान बनाया और प्लान इसने एक सीरियल देख के बनाया कि अगर मैं अपने ही जैसे किसी को मार दूं तो शायद मेरा काम आसान हो जाएगा। तो फिर किसको, तो फिर इसने तलाश शुरू की। तलाश करती रही, अलग अलग लोगों से मिलती रही, बातचीत करती रही। लेकिन इसको एक डर था कि कहीं मैं किसी को मारूं और मारने के बाद मैं इधर निकलूं और उसके मामले में पुलिस जांच पड़ताल करे और मेरा भांडा फूट जाए। तो उसे एक ऐसे महिला की तलाश थी जिसके बारे में पुलिस ज़्यादा इंक्वायरी ना करे और जांच पड़ताल इसके आसपास आई ही ना। तो इसी दौरान इसकी दोस्ती होती है जीनत से। जीनत से इसकी दोस्ती हुई। दोस्ती होने के बाद अब दोनों एक दूसरे से घुलने मिलने लगे। इधर अफसाना ने भी अपने बारे में बताया, इधर जो जीनत है उसने भी अपने बारे में बताया। तो इन तमाम बातचीत के दौरान जीनत बताती है कि मेरा पति मुझे खूब परेशान करता है और कई बार ऐसा मुझे लगा कि मुझे मार देगा या फिर मुझे गायब कर देगा। अब जीनत ने तो अपना दुख साझा किया, लेकिन जो अफसाना थी उसको एक मौका मिल गया। फ़ौरन इसने प्लान बनाया और प्लान बनाने के तहत इसे पता था कि 2 तारीख को इसका शौहर जो है बाहर रहेगा। तो फिर ये जीनत को फ़ोन करती है, फ़ोन करके बुलाती है और साथ ही कहती है कि यार तुम अपना फ़ोन लेके मत आना, क्योंकि तुम फ़ोन लेके आओगे तुम्हारा शौहर फिर फ़ोन करेगा, और तुम आओ कुछ देर बातचीत करते हैं और बातचीत करने के बाद जब थोड़ा सा मूड फ्रेश हो जाएगा तो चली जाना। अब शायद जीनत को उसी दिन उसके शौहर ने डांटा फटकारा भी था, तो जीनत टूटे मन से इसके घर आती है। आने के बाद ये जीनत को पीने के लिए कोल्ड ड्रिंक देती है और उस कोल्ड ड्रिंक में इसने नींद की दवा मिला दी थी। अब कोल्ड ड्रिंक दी थी, नींद की दवा मिली थी, इसने दवा खाई, ये सो गई। और जैसे ये सोती है फ़ौरन ये पूरे कमरे में कैरोसिन छिड़कती है, साथ ही जो मिनी गैस सिलेंडर था उसके स्विच को ऑन करती है। जब पूरे कमरे में गैस फैल जाती है तो बाहर से माचिस मारती है और माचिस मार के अंधेरे में भाग जाती है। भागने के बाद इधर जीनत बेचारी जिंदा जल के मर जाती है और इतना कैरोसिन इसने छिड़का था कि जब तक कोई जल नहीं गई, और इतना इंतजामात इसने किया था कि लाश की पहचान ना हो। उसके बाद ये निशा बन के पहुंच जाती है प्रवीण के पास और उसी के साथ गोकुलपुरी में रहने लगती है। रहने के दौरान पहले से भी मुलाकात इन दोनों की जारी थी, तो ये प्रेग्नेंट थी और इधर प्रवीण के साथ ये रहने लगी। रहने के दौरान अब बातचीत, संबंध, तमाम चीज़ें एक छत के नीचे। तो फिर जब ये प्रेग्नेंट हुई तो इसने प्रवीण से कहा कि अब तुम मुझसे शादी कर लो। अब शादी की बात प्रवीण ने सुनी तो उसने कहा ठीक है, लेकिन अभी शादी करने में थोड़ा सा वक्त लगेगा। अब उसने कहा वक्त लगेगा तो कैसे लगेगा? उसने कहा कि अभी मैं उस हिसाब से सेटल नहीं हूँ, मैं शादी कर लूँ तुमसे। तो यही गलती से अब तक ये जो निशा बनी थी, यही गलती से इसके मुंह से निकल जाता है कि अरे अल्लाह, मैंने तो तुम्हारे लिए इतना किया और तुम ऐसे कर रहे हो। अब जैसे ही अल्लाह शब्द प्रवीण के कान में पड़ा, उसे लगा कि ये क्या। उसने फ़ौरन अब जिद करके पूछना शुरू किया कि क्या तुम निशा ही हो? तो अंत में जब इसका भांडा वहाँ फूटा तो प्रवीण ने कहा कि तुमने इतना बड़ा छल कपट किया है, मैं तुमसे शादी नहीं करूँगा और तुम अपने शौहर के पास लौट जाओ। अब ये शब्द जब प्रवीण के मुंह से इसने सुना और उस प्रवीण को जिसको पाने के लिए उसने इतनी साजिश रची, एक कत्ल किया, तो बड़े तैश में आती है और इसे लगता है कि अब मैं बदला लूँगी। और ये बदला लेने के लिए पहुंच जाती है महिला पुलिस थाने और वहीं पे उसको पुलिस वाला देखता है। देखने के बाद ये तमाम कहानी निकल के सामने आई। अब लगभग 24-25 दिन बाद जब ये पूरी कहानी निशा बताती है तो अब यहाँ दो दिक्कतें थी कि तुमने तो कहानी बता दी, लेकिन कत्ल तुमने किया है और मरने वाली जीनत ही थी, इस बात का सबूत क्या है, क्योंकि कोर्ट सबूत मांगता है और इस केस में प्रवीण का कितना योगदान है। तो इसके बारे में अब फिर से जांच पड़ताल शुरू हुई। सबसे पहले पूरे इलाके के जो कैमरे थे उनको चेक किया गया और शायद ये काम पुलिस वाले पहले कर लेते तो बात आसान हो जाती। जब उन कैमरों को चेक किया गया तो जो जीनत थी उस कैमरे में इसके घर की तरफ आती हुई दिखाई देती है। और एक चीज़ और, फिर अचानक से जो जीनत की बिटिया थी सोफिया, वो थाने आती और आने के बाद उसने स्टेटमेंट दिया और उस स्टेटमेंट में कहा कि मेरी जो माँ है उससे आखिरी बार बात आंटी ने ही की थी, लेकिन उस टाइम मुझे पता नहीं था कि आंटी भी ऐसा कुछ कर सकती हैं, इसलिए मैंने अपने किसी स्टेटमेंट में उस बारे में कहा ही नहीं। तो दो सबूत हो गए। लेकिन अब सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ कि मरने वाली जीनत ही थी, ये बात कहाँ से प्रूफ हो? क्योंकि आई गई वो ठीक है, लेकिन जब तक लाश नहीं तब तक कत्ल नहीं। तो यहाँ पे पुलिस वालों की किस्मत ने उनका साथ दिया। दरअसल बॉडी तो उन्होंने परिवार वालों के हवाले कर दी, सुपुर्द खाक भी हो गई। हालांकि मुस्लिम थे तो शायद ज़्यादा दिक्कत नहीं थी, बॉडी को निकाला जा सकता था। हिंदू में ज़्यादा दिक्कत होती है चूँकि बॉडी जला दी जाती है और अवशेष ज़्यादा मिलते नहीं, तो ये चीज़ अच्छी होती। लेकिन एक चीज़ और किस्मत ने साथ दी कि जो बॉडी थी, जब पोस्टमार्टम हुआ तो उसका जो डीएनए और बिसरा था, ये तमाम चीज़ें सुरक्षित रख ली गई थी और उसकी रिपोर्ट छः महीने बाद आती। तो उस बिसरा से और उस डीएनए से कायदे से कहें सोफिया के डीएनए को मैच कराया गया फिर, और अंत में वो डीएनए मैच हुआ और यहाँ से प्रूफ हुआ कि जो जलने वाली महिला थी उस महिला का नाम कोई और नहीं जीनत ही था। और चूँकि तमाम जो सर्कमटेंशियल एविडेंस थे वो इस अफसाना के खिलाफ थे, अफसाना कहे निशा कहे, और कहीं से भी अबरार या फिर प्रवीण इन सब का और अशरफ का, इन तीनों का कहीं कुछ योगदान नहीं दिखा। तो फिर अभी मुकदमा चलता रहा, मामला कोर्ट में गया, तमाम तरह के सबूत रखे गए, तमाम तरह के गवाह रखे गए, जो डीएनए रिपोर्ट थी वो रखी गई, और अंत में जो सेशन कोर्ट है, लोअर कोर्ट है अभी meerut की, उसने इस अफसाना को उम्र कैद यानी पूरी ज़िंदगी लाइफ इम्प्रिजमेंट, पूरी ज़िंदगी को जेल में रहने की सज़ा सुना दी। और चार साल बाद ये फैसला आया है और शायद चार्जशीट 2019 में ही फाइल हो गई थी और 2024 में फैसला आया। तो अभी लोअर कोर्ट का फैसला आया, अभी ये लोग शायद हाई कोर्ट में चैलेंज करें, लेकिन अभी तीन से चार दिन पहले इस केस का जब फैसला आया और ये फैसला मैंने पढ़ा तो मुझे लगा कि इस कहानी को आपको एक बार फिर से शायद सुनानी चाहिए, हो सकता है आपने कहीं सुनी भी हो। तो फिलहाल ये थी पूरी कहानी और इस कहानी में एक अजीब सा मैसेज छुपा हुआ था कि आदमी कितना स्वार्थी होता है, तैश में आके कितनी गलतियां करता है और उसी तैश में फिर अपनी ज़िंदगी को चौपट भी कर लेता है। तो फिलहाल ये थी पूरी कहानी। उम्मीद है इस कहानी से आपने कुछ सीखा ज़रूर होगा और सीखा है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को अपना प्यार ज़रूर दीजिएगा। और आपसे कल फिर मुलाकात हुई किसी दूसरी कहानी के साथ। तब तक अच्छे भी रहिएगा, खुश रहिएगा, अपना ख्याल रखिएगा, अपने आसपास के लोगों का ख्याल रखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।